बरेली में 24 फरवरी से शुरू हुए हिंदुस्तान क्रिकेट लीग में आज फ्यूचर कॉलिज और इन्वर्टीज के बीच आखरी मुकाबला खेला गया फ्यूचर कॉलिज की टीम ने शांदा प्रदर्शन करते हुए चार विकेट से जीत दर्च की फ्यूचर कॉलिज ने टॉस जीत कर गेंदवाजी करने का फैसला किया सबसे पहले मैदान पर उत्री इन्वर्टीज की टीम ने 20 ओवरों में 146 रन बनाए इन्वर्टीज टीम के ही बल्लेवाज मोहमद जीशान ने सरवादिक 57 रनों की पारी खेली इन्वर्टीज टीम दौरा दिये गए 147 रनों के लक्ष को फ्यूचर कॉलिज की टीम ने 19.9 ओवरों में हासिल कर दिया टीम के बल्लेवाज प्रकाश सहरोती ने 42 गेंदों पर 54 रंजर दिये जिसमें 2 छक्रे और 5 चौके शामिल है इन्वर्टीज टीम ने भी बैदरीन खेल दिखाया टीम के गेंदवाज फरान ने फ्यूचर टीम के तीन बिकेट जटक लिए